Hi guys, welcome back to my YT channel again. India में ऐसे कौन से स्मार्टफोन होंगे जो कि आपको जून के महीने में मिलने वाले हैं। जून 2020 में काफ़ी अच्छे अच्छे लॉन्चेस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप सभी को तो पता है कि ई कॉमर्स वेबसाइट ने अपने नॉन एसेंशियल आइटम की सेल को फिर से रिज्यूम कर दी है। इंडिया के अंदर कुछ स्मार्टफोन के लॉन्चेस पोस्टपोन्ड हो गए थे लॉकडाउन एक्सटेंशन के कारण में, और कुछ स्मार्टफोन की डिलीवरीज को भी यहाँ पे रोक दिया गया था, डिले कर दिया गया था। पूरा वर्ल्ड कोरोना वायरस पैंडेमिक से जूझ रहा है, यहाँ पे इसका प्रिकॉशन ही सबसे बड़ा उपाय है। एनीवे, हम लोग बात करते हैं जून के महीने में लॉन्च होने वाले स्मार्टफोन के बारे में जो कि आपको इंडिया के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। तो उसके पहले मैं आपको एक बात बता दूं, चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। You are watching my YouTube channel Techexplainer india. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया। पहला स्मार्टफोन है रेडमी की तरफ से रेडमी नोट 9। इसे वाईफाई अलाउंस पे स्पॉट किया गया है। साथ ही चाइना में 30 अप्रैल को लॉन्च हो चुका है। इंडिया में इसकी लॉन्च अभी बाकी है। 6.53 इंच वाली full H D plus I P S L C D display मिलेगी, साथ में पाँच हज़ार बीस मिली एम्पेयर आवर वाली बैटरी मिलेगी। Same to same Redmi Note 9 Pro Max and Redmi Note 9 Pro के जैसे। यहाँ पे आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। जून में ये स्मार्टफोन एक्सपेक्टेड है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता सकते हैं। सेकंड नंबर पर रियलमी की तरफ से Realme X3 super zoom आएगा जो कि यूरोप में लॉन्च हो चुका है, इंडिया में जून के महीने में आने वाला है। यहाँ पे अगर इसके specs की बात की जाए तो काफी दिनों के बाद में आपको Snapdragon eight double five plus S O C इस स्मार्टफोन में मिलेगा। मतलब ये फोन फोर जी फोन होगा। 6.6 इंचेस वाली फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलेगी, 120 हर्ट्ज वाली, साथ में पंच होल कैमरास मिल जाएंगे। सैमसंग का जी डब्ल्यू वन सेंसर मिलेगा, सिक्सटी फोर एम पी का मेन सेंसर मिल जाएगा, साथ में पेरिस्कोप लेंस के साथ में सिक्सटी एक्स डिजिटल जूम मिलेगा। बत्तीस एम पी वाला Sony M X six one six sensor होगा, साथ में बयालीस सौ एम एच की बैटरी होगी, 30 वाट की फास्ट चार्जिंग आपको यहाँ पे मिलेगी। Let's see ये स्मार्टफोन कब आता है जून के अंदर। यूरोप में शायद कोरोना वायरस का असर कम है। Realme X3 Super Zoom भी यूरोप में ही लॉन्च हुआ और अभी मैं जिस स्मार्टफोन की बात कर रहा हूँ वो भी स्मार्टफोन यूरोप में ही लॉन्च हुआ। मैं बात कर रहा हूँ poco f2 pro की, जो कि Redmi K30 Pro का रीमॉडल वर्जन है। Poco f2 Pro India में जून के महीने में ही आने वाला है। 60 हर्ट्ज वाली 6.67 इंचेस वाली फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलेगी आपको यहाँ पे, साथ में स्नैपड्रैगन 865 चिपसेट मिल जाएगा, आठ दो सौ छप्पन वाला वेरिएंट आपको यहाँ पे मिलेगा। यूरोप में इसका जो प्राइस था उसके हिसाब से इसका प्राइस इकतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो सकता है इंडिया के अंदर में। अब क्या असली प्राइस होता है इंडिया में आने के बाद में वो तो वक्त ही बताएगा। यहाँ पे आपको बीस एम पी का पॉपअप सेल्फी कैमरा मिलेगा, सिक्सटी फोर एम पी का क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाएगा, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पे देखना यही है कि Poco f2 Pro India में किस प्राइस रेंज में आता है। OnePlus CEO ने यहाँ पे अपने अफोर्डेबल OnePlus phone को कंफर्म कर दिया जिसका नाम होने वाला है oneplus Z। तो यहाँ पे पेटे लाउ ने हिंट भी दिया था कि वो अपने अफोर्डेबल OnePlus phone को जल्द ही लॉन्च करने वाले हैं। यहाँ पे इंडिया में इसका क्या नाम होगा ये तो अभी बताया नहीं गया है, लेकिन यहाँ पे अगर इसकी लॉन्चिंग डेट की बात है तो ये आपको जून के लास्ट में या फिर जुलाई के पहले हाफ में देखने को मिल सकता है। यहाँ पे इंडिया में शायद ये स्मार्टफोन OnePlus 8 Lite के नाम से आ सकता है। कमिंग टू द specs, यहाँ पे आपको मीडियाटेक की तरफ से जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है चिपसेट डायमेंसिटी 1000L देखने को मिल जाएगा। ट्रिपल कैमरा सेटअप होगा। मेरे हिसाब से ये स्मार्टफोन पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज के अंदर आएगा। poco M2 Pro जिसको स्पॉट किया गया इस मॉडल नंबर के साथ में और ग्राम इसका कोड नेम होगा। ये upcoming mid range Poco phone पंद्रह हज़ार रुपए की कैटेगरी में आएगा अपने टॉप एंड स्पेसिफिकेशन के साथ में। वाईफाई अलाउंस और ब्लूटूथ SIG database पे भी इसको स्पॉट किया गया है। यहाँ पे हो सकता है ये स्मार्टफोन Redmi 10X का रीब्रांडेड वर्जन बन गया है जो कि अभी चाइना में लॉन्च हुआ है। एक नया iQOO डिवाइस रिसेंटली चाइना में अनवेल किया गया है जहां पे आपको मीडियाटेक तरफ से डायमेंसिटी 1000 प्लस चिपसेट मिलने वाला है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ iQOO Z1 की, जिसकी लॉन्चिंग एक्सपेक्टेड है इंडिया में जून के महीने में। यहाँ पे कुछ आपको टॉप एंड फीचर देखने को मिलेंगे such as 144 hertz display, 5G connectivity, triple camera setup जो कि अपने 4K वीडियो कैपेबिलिटीज के साथ में आएगा, 44 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा और भी बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इंडिया में iQOO Z1 के बेस वेरिएंट का प्राइस शायद तेईस हजार के आसपास में हो सकता है और इसके टॉप एंड वेरिएंट का प्राइस उनतीस हजार रुपए के आसपास में हो सकता है। देखते हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। गाइज इसके अलावा आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे Redmi 9A, Samsung Galaxy M01, Galaxy M11 और Oppo Reno 4, Oppo Find X2 and Find X2 Pro भी इंडिया में जून के महीने में दस्तक देने वाले हैं। वीडियो काफी लंबी हो जाएगी इसलिए मैंने यहाँ पे वो यहाँ पे शॉर्ट में बता दिया है। सो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे स्मार्टफोन जो कि इंडिया के अंदर में जून के महीने में लॉन्च होने वाले हैं। आपकी क्या राय है इन स्मार्टफोन के बारे में? आपको इनमें से कौन से स्मार्टफोन का इंतजार है आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि इस तरह के डेली टेक वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलने वाली है। फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।